हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम एक बहुत ही गजब की विंटेज गेम है, Emanuel Lasker की है, 1906 की गेम है और सामने वाले खेलने वाले खिलाड़ी है Enrique Delmonte. शुरू करते हैं। ई फोर के साथ यहाँ Emanuel Lasker ने शुरू किया। एनरिक्यू ने यहाँ ई सिक्स खेला, French Defense हुआ, D four, D five, knight C three, D takes E four, knight takes E four, bishop D seven, then knight आया एफ थ्री स्क्वायर पर फॉर white, नाइट ई सेवन, तो बिशप आया जी फाइव स्क्वायर पर, तो कुछ देर के लिए नाइट को यहाँ पिन किया गया है, तो एच सिक्स का मूव यहाँ ब्लैक ने खेला, बिशप पर अटैक बना, बिशप गया एच फोर स्क्वायर पर, पिन को भी मेंटेन रखा है, बिशप सी सिक्स और यहाँ ब्लैक ने Emanuel Lasker के इस नाइट पर अटैक बनाया है, तो बिशप डी थ्री से इसका डिफेंस यहाँ लास्कर ने किया, knight D seven, then queen गई ई टू स्क्वायर पर, bishop takes E four, queen takes E four, then हुआ सी सिक्स, ताकि यहाँ इस बी सेवन पॉइंट पर डिफेंस रह सके, फर्क पड़ता नहीं था ज्यादा वैसे, लेकिन कैसल अब यहाँ लास्कर ने किया, क्वीन गई बी सिक्स स्क्वायर पर और यहाँ इस बी टू पॉइंट पर अटैक है, not exactly, क्योंकि अगर बी टू पॉइंट पर किसी भी प्रकार का अटैक बनाया गया तो रुक काफी परेशान करने वाले होंगे और व्हाइट के रुक को मौका मिलेगा सेवंथ रैंक में पहुंचने का। वेल, पहले खेला गया सी फोर कॉन्फिडेंटली, कोई जरूरत नहीं है बी टू पॉइंट का ध्यान रखने की। और फ्रेंड्स, जिस तरह का पीस प्लेसमेंट व्हाइट यहाँ अचीव कर चुका है, डेफिनेटली यहाँ ब्लैक को इस जी पॉइंट को आगे पुश करने के बारे में सोचना चाहिए था। यहाँ मैं ऐसा क्यों कह सकता हूँ, जी फाइव बिशप पर अटैक होता, क्योंकि यहाँ नाइट एफ फाइव के ऑप्शन को एनरिक्यू ने चुना। और फ्रेंड्स, यहाँ कोई ऐसी बहुत बड़ा गलती मेरे ख्याल से ब्लैक ने नहीं की थी। बिशप पर अटैक बना है, बिशप बचता भी नहीं है, जी थ्री स्क्वायर पर ये बिशप जाएगा, उसके बाद नाइट यहाँ इस बिशप को आराम से ले सकता है। लेकिन यहाँ ब्लैक ने कभी नहीं सोचा होगा कि Emanuel Lasker यहाँ क्वीन टेक्स एफ फाइव करेंगे, अपना क्वीन सेक्रीफाइस करेंगे, कोई रीजन नहीं थी। और यहाँ चूंकि क्वीन सेक्रीफाइस किया गया है तो बहुत सोच समझ कर खेलना चाहिए था। G five was the only, अपना मटेरियल भी उन्हें वापस मिल जाता, एज सिंपल एज that. क्योंकि यहाँ अगर क्वीन बचाई जाती है तो आराम से ब्लैक यहाँ व्हाइट के उस बिशप को ले सकता था, लेकिन चलिए एक्सेप्ट किया गया, क्वीन सेक्रीफाइस है। पर अब यहाँ आई रुक से चेक, और रुक से चेक आने के बाद बिशप लगा बीच में। और फ्रेंड्स, नॉर्मली मेरे हिसाब से व्हाइट डेफिनेटली यहाँ bishop take C seven consider कर सकता था, और डिस्कवर्ड चेक का खतरा रहता है यहाँ पर, क्वीन पर अटैक बनता, क्वीन हट जाती, then bishop takes F six, इस तरह से गेम आगे बढ़ सकती थी। लेकिन यहाँ खेला गया था रुक टेक सी सेवन चेक। मैं यहाँ बिशप वाले मूव को क्यों प्रेफर करता हूँ, कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले, क्योंकि रुक से चेक देने के बाद यहाँ ब्लैक को मौका मिलता है अपने किंग को एफ एट स्क्वायर पर लेकर जाने का, जो कि ब्लैक को यहाँ चलना चाहिए था। लेकिन यहाँ ब्लैक ने अपने किंग को रखा डी एट स्क्वायर पर, क्वेश्चनेबल मूव है। यहाँ इस रुक को हटाने के बाद ये डिस्कवर्ड चेक भी तो आती है। वेल, बिशप टेक्स एफ फाइव, यहाँ दूसरे नाइट को लेने की तैयारी है, तो यहाँ पहले खेला गया knight F six, then rook takes F seven और फिलहाल फिर वही कि यहाँ ये नाइट पिन है तो रुक आया ई एट स्क्वायर पर फॉर ब्लैक, रुक डी सेवन चेक और फ्रेंड्स नाइट के पिन होने का पूरा फायदा उठाया गया, किंग आया सी एट स्क्वायर पर, then rook takes G seven check और यहाँ ब्लैक का ये नाइट खत्म हो चुका है। इस किंग के जाने के लिए एटलीस्ट यहाँ पर बी एट स्क्वायर हो ही नहीं सकता, अदरवाइज बिशप से एक बहुत अच्छी सी चेक आएगी और जो गेम को चेकमेट तक आराम से पहुंचा देगी। तो ब्लैक को अपने किंग को लेकर जाना ही पड़ा डी एट स्क्वायर पर। देन हुआ bishop takes F six check. Black के पास क्या डिफेंस है? रुक को सेक्रीफाइस करने का, रुक तो गंवाना ही पड़ेगा ब्लैक को। देन हुआ रुक टेक्स ई सेवन और डिस्कवर्ड चेक की फिर भी तैयारी गई और इस डिस्कवर्ड चेक के बाद क्वीन को लेने की थ्रेट है। फ्रेंड्स बातों ही बातों में जब से यहाँ White ने अपनी क्वीन सेक्रीफाइस किया उसके बाद ब्लैक के पास सिर्फ क्वीन और रुक बचा है, बाकी सब मटेरियल यहाँ खत्म हो चुका है। तो ब्लैक ने पहले इसीलिए शायद अपनी क्वीन को रखा ए सिक्स स्क्वायर पर ताकि क्वीन तो कम से कम सेफ रहे, लेकिन नाइट ई फाइव और फ्रेंड्स यहाँ ये चेकमेटिंग स्टेज पूरी तरह से सेट हो चुका है। और अगले मूव में थ्रेट क्या है White की, यहाँ थ्रेट है नाइट को एफ सेवन स्क्वायर पर ले जाकर चेकमेट करने की, क्योंकि बिशप ने बहुत अच्छी डायगोनल कवर की हुई है। तो इसीलिए क्वीन टेक्स ई फोर के ऑप्शन को पहले यहाँ पर ब्लैक ने चुना, लेकिन रुक एफ सेवन चेक, नाइट से चेक देने की जरूरत ही क्या है जब एक और मेथड है White के पास यहाँ चेक देने का। यहाँ दोनों बिशप्स बहुत ही मैं कहूँगा अच्छे तरीके से सजे हुए हैं। किंग गया ई एट स्क्वायर पर, then bishop D seven check and that's and mate. इस नाइट के दम पे रुक रखा हुआ है और बिशप है ही अब यहाँ फिलहाल चेक देने के लिए। डार्क स्क्वायर बिशप ने पूरी डायगोनल कवर की हुई है। तो फ्रेंड्स क्या कमाल का चेकमेटिंग पैटर्न था। मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी लोगों को ये गेम जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.